12th Hindi के अध्याय 2 का का चैप्टर का जो नाम है उसने कहा था कहानी का सारांश, जो एक प्रेम कथा पर आधारित कहानी है, उस पर आज चर्चा किया जा जाएगा। उसने कहा था कहानी के सारांश को पढ़ने से पहले एक नज़र हम लोग देखेंगे जो इस कहानी के कौन कौन पात्र है। उसने कहा था कहानी का सारांश के प्रमुख पात्र इस प्रकार है। <clears throat> इसमें लाना सिंह एक सिख है, फिर सूबेदारनी एक सिख लड़की है, हजारा सिंह सूबेदार है, बौधा सिंह है, वजीरा सिंह है, कीरत सिंह है। इसके बाद इस कहानी के सारांश की ओर हम लोग चलेंगे। इस कहानी के सारांश को समझने का, का प्रयास करेंगे। उसने कहा था कहानी का सारांश। उसने कहा था कहानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की अमर रचना है। अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में प्रश्न आएंगे कि उसने कहा था कहानी किस प्रकार की कहानी है, तो आपको ध्यान रखना है कि उसने कहा था कहानी की जो रचना है वह है अमर रचना। चूँकि कहानी की जो शुरुआत होती है, कहानी का जो आरंभ होता है अमृतसर बाजार से होती है, जहां आठ वर्षीय सिख बालिका एवं बारह वर्षीय सिख बालक आपस में बातचीत करते हैं और दोनों ही बालक और बालिका अपने मामा के पास अमृतसर आए हुए थे और दोनों बाजार में टकराए। चूँकि जब दोनों सामान खरीदने अमृतसर बाजार जाते हैं तो बालक मुस्कुराकर बालिका से पूछता है कि तेरी कुरमाई हो गई, अर्थात बालक बालिका से पूछता है कि तेरी कुरमाई हो गई। कुरमाई का यहाँ शाब्दिक अर्थ ये होता है कि शादी, जो तेरी शादी हो गई। तो इस पर बालिका आंख चढ़ाकर धत कहकर दौड़ गई और लड़का देखता ही रह गया, देखता ही रह गया। इसी इसी कड़ी में लड़का लुढ़कते पुढ़कते घर तक गया। बालक और बालिका दूसरे तीसरे दिन कभी किसी दुकान पर तो कभी कहीं टकरा जाते और बालक वही प्रश्न दोहराते। चूँकि एक दिन जब बालक बालिका से पूछता है कि तेरी कुरमाई हो गई, तो इस पर लड़की बोलती है हाँ हो गई। जब यह बात बालक सुनता है तो गिरते पड़ते वह किसी तरह अपने घर पहुंचता है। इस घटना के 25 वर्ष के बाद कहानी का दूसरा भाग आरंभ होता है। तब इस बालक का नाम लहना सिंह और एवं बालिका का नाम सूबेदारनी होता है। लहना सिंह अब युवा हो जाता है एवं जर्मनी की लड़ाई में शामिल हो जाता है। सिख राइफल्स के जमादार लहना सिंह का नंबर सतहत्तर रहता है। लहना सिंह जमादार के पद पर सेना में काम करता है। कुछ दिन के बाद लहना सिंह को सूबेदार हजारा सिंह कहते हैं कि मेरी सूबेदारनी तुम्हें पहचानती है। कालांतर में सूबेदारनी के जो पति थे लहना सूबेदार हजारा सिंह, वह लहना सिंह को कहते हैं कि मेरी जो सूबेदारनी है, मेरी जो पत्नी है, वह तुम्हें पहचानती है और वह आपको बुला रही है। इस बात को लेकर लहना सिंह का, लहना सिंह को बड़ा आश्चर्य होता है कि हम तो कभी सूबेदार के क्वार्टर में भी नहीं गए, तो वह मुझे कैसे पहचान सकती है। चूँकि जब कुछ दिनों के बाद लहना सिंह सूबेदार, सूबेदारनी से मिलने उसके क्वार्टर जाता है। जब लहना सिंह क्वार्टर पहुंचते हैं तो इस पर सूबेदारनी कहती है कि मेरी कुरमाई हो गई, मेरी कुरमाई हो गई। तो इस पर लहना सिंह समझ जाता है कि यही वह लड़की है जो अमृतसर के बाज़ार में आज से 25 वर्ष पहले हमें मिली थी, जो मुझे बाज़ार में टकराई थी। जब सूबेदारनी लहना सिंह से मिलती है तो वह अपने पति हजारा सिंह एवं पुत्र बोधा सिंह की रक्षा करने के लिए कहती है, जो जर्मनी की लड़ाई में रहता है। अंत में लहना सिंह युद्ध भूमि में अपनी जान की परवाह किए बिना हजारा सिंह एवं उसके पुत्र बोधा सिंह की रक्षा करते हैं और इस बचाव में लहना सिंह घायल हो जाता है। सूबेदारनी तथा उसके पुत्र को गाड़ी में बैठाकर कहता है कि आप सूबेदारनी से कह दीजिएगा कि उसने उसने जो हमें कहा था वह मैंने कर दिया। लेकिन इसी बीच हजारा सिंह पूछता ही रह गया कि उसने क्या कहा था। इतने में गाड़ी खुल जाती है। तब लहना सिंह गिर पड़ता है तथा वजीरा सिंह से पानी मांगता है और कहानी का यहीं पर अंत हो जाता है। आपको अध्याय दो जो उसने कहा था, जो कहानी है, इसका बहुत शॉर्ट शॉर्ट नोट आप लोग तक हम पहुंचाने का प्रयास किए। आप लोग को इतना भी अगर याद हो जाता है तो बहुत ही इम्पोर्टेंट आप लोग के लिए रहेगा। इतना ही आपको शॉर्ट नोट याद करने की ज़रूरत है। अब चलते हैं उसने कहा था कहानी के बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव की ओर, जो एग्ज़ाम की दृष्टि से, बिहार बोर्ड एग्ज़ाम की दृष्टि से सभी फैकल्टी साइंस, कॉमर्स या आर्ट्स हो, सभी फैकल्टी के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। उसने कहा था कहानी का जो ऑब्जेक्टिव है, पहला ऑब्जेक्टिव आपको ध्यान देना है। उसने कहा था कहानी की जो रचना है, इससे पहले भी चर्चा किया जा किया मेरे द्वारा किया गया है कि उसने कहा था कहानी की जो रचना है वह एक अमर रचना है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की जो जन्म है, जन्म हुआ था अठारह सौ तिरासी ईस्वी में, सात जुलाई अठारह सौ तिरासी ईस्वी में राजस्थान के जयपुर जिला में हुआ था। गुलेरी जी मात्र तीन हिंदी साहित्य में मात्र तीन कहानी को लिख करके कहानीकार के रूप में, एक नया कहानीकार के रूप में हिंदी साहित्य में उभरे थे। और इनके द्वारा, गुलेरी जी के द्वारा हिंदी, संस्कृत एवं अंग्रेजी इत्यादि भाषाओं के बारे में में भी इन्हें मतलब की जानकारी प्राप्त थी। इसलिए हिंदी, संस्कृत एवं अंग्रेजी इत्यादि भाषाओं के इन्हें प्रकांड पंडित भी कहा जाता था। उसने कहा था कहानी को जो इन, इनके द्वारा, गुलेरी जी के द्वारा लिखी गई थी उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में। और उसने कहा था कहानी एक चरित्र प्रधान कहानी है। जी, आपको इसका, इस कहानी के दो ऑब्जेक्टिव इम्पोर्टेंट हुआ कि जो अमर रचना, उसने कहा था कहानी को अमर रचना भी कह सकते हैं और उसने कहा था कहानी को एक चरित्र प्रधान कहानी भी कह सकते हैं। चरित्र प्रधान कहानी इसलिए कहेंगे कि एक चरित्र पर आधारित ये कहानी है, यह एक चरित्र पर आधारित यह एक प्रेम <clears throat> रचना है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी के द्वारा मात्र तीन कहानी लिखी गई थी। उसने कहा था कहानी हिंदी का कहानी के विकास में मील के पत्थर मानी जाती है। ऑब्जेक्टिव में अगर आपसे पूछा जाएगा कि उसने कहा था कहानी किस प्रकार की कहानी है, तो मील का पत्थर कहानी है। तेरी कुरमाई हो गई, यह कथन किस पाठ से लिया गया है, तो उसने कहा था कहानी पाठ से लिया गया। उसने कहा था कहानी के नायक, नायक जो है लहना सिंह को कहा जाता है। कछुआ धर्म गुलेरी जी की कृति है। कुरमाई का शाब्दिक अर्थ होता है मंगनी, मंगनी अर्थात शादी। उसने कहा था कहानी में मंगनी भी कह सकते हैं या कुरमाई का शाब्दिक अर्थ मंगनी भी कह सकते हैं और या आप शादी भी कह सकते हैं। उसने कहा था कहानी में अमृतसर का एक का चित्रण किया गया है। लहना सिंह का गांव का नाम माजे था। ये ऑब्जेक्टिव में बिहार बोर्ड के द्वारा बार बार पूछा गया है प्रश्न है, इसलिए आपको ध्यान देना है। लहना सिंह जमादार के पद पर था। लहना सिंह की मृत्यु वजीरा सिंह की गोद में हुई थी। ऑब्जेक्टिव इस प्रकार के भी आ सकते हैं कि जो लहना सिंह की मृत्यु किसकी गोद में हुई थी, तो वजीरा सिंह की गोद में। वजीरा सिंह पलटन का विदूषक विदूषक था। सूबेदार हजारा सिंह के लड़के का नाम बौधा सिंह था। भारतीय सिपाहियों का संघर्ष किस देश से हुआ था, इस प्रकार के भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, तो आपको ध्यान देना है कि जर्मनी के सिपाहियों के साथ भारतीय सिपाहियों का संघर्ष हुआ था। सिख राइफल्स के जमादार लहना सिंह का नंबर सतहत्तर था। सरदार ने सूबेदार को जमीन लायलपुर की वाली दी थी। आपको ये आपको ये भी ध्यान देना है कि सरकार के द्वारा सूबेदार को जो ज़मीन दी गई थी, कहाँ की ज़मीन दी गई थी, तो लायलपुर की ज़मीन दी गई। बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही, यह कथन इस उसने कहा था कहानी पाठ से लिया गया है। उसने कहा था कहानी को पांच भागों में बांटा गया है। ये ये ऑब्जेक्टिव की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि उसने कहा था कहानी को कितने भागों में बांटा गया, तो पांच भागों में। जाड़ा क्या है? मौत है। निमोनिया से मरने वालों को मुरब्बे नहीं मिलते, यह कथन की उसने कहा था कहानी पाठ से, से लिया गया है। ऑब्जेक्टिव में आपको ऑब्जेक्टिव में, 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 में भी पूछा जा सकता है और उसके बाद जो है सो आपको भावार्थ में भी पूछा जा सकता है। आपको कहेगा कि कहेगा कि निमोनिया से मरने वालों को मुरब्बे नहीं मिलते, इस कथन को इस कथन को स्पष्ट कीजिए। तो आपको ध्यान रखना है कि निमोनिया से मरने वाले को मुरब्बे नहीं मिलते, यह कथन जो लिया गया है उसने कहा था कहानी पाठ से लिया गया है। इसको इस प्रकार लिख सकते हैं कि जो निमोनिया से मरने वाले मुरब्बे मुरब्बे प्रस्तुत पंक्ति प्रस्तुत पंक्ति उसने कहा था कहानी पाठ से लिया गया है, जिनके लेखक का नाम जिनके लेखक का नाम चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है। उसके बाद आप जो है सो बुक देख करके इसको अब हल करने का प्रयास करेंगे। उसने कहा था कहानी के प्रमुख पात्र है लहना सिंह, सूबेदारनी, हजारा सिंह, बोधा सिंह, वजीरा सिंह, किरत सिंह और महा सिंह। ये ऑब्जेक्टिव दृष्टि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा कि लहना लहना सिंह, सूबेदारनी, हजारा सिंह, बोधा सिंह, वजीरा सिंह, किरत सिंह या महा सिंह किस पाठ के प्रमुख पात्र है, तो आपको ध्यान देना है उसने कहा था कहानी पाठ के प्रमुख प्रमुख पात्र है। फिर आपको ध्यान ये भी रखना है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की जो रचना है काशी ना, नागरी सुखमय जीवन उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में इन्होंने लिखी लिखी थी। उसने कहा था कहानी उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में, फिर इतिहास लिखी थी, फिर पुरातत्व लिखा गया था इनके द्वारा, कछुआ धर्म, पुरानी हिंदी, भारतवर्ष, खोज की खाज, क्रियाशील हिंदी, एक कंटेम्प्रेरी ऑन वात्स्यायन कामसूत्र। इतना ही नहीं बल्कि इनके द्वारा देश प्रेम को लेकर कुछ कविताएं भी लिखी गई थी। उसने कहा था कहानी एक कालजयी रचना है। उसने कहा था कहानी के तीन अब तीन ऑब्जेक्टिव बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया कि उसने कहा था कहानी किस प्रकार की कहानी है, तो कालजयी रचना है। उसने कहा था कहानी किस प्रकार की कहानी है, तो अमर रचना है। उसने कहा था कहानी किस प्रकार की किस प्रकार की कहानी है, तो एक चरित्र प्रधान कहानी है, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद जो है सो आपको ये भी ऑब्जेक्टिव दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न होगा कि प्रसिद्ध फिल्मकार बिमल राय ने किस कहानी पर फिल्म बनाई थी, तो इस उसने कहा था कहानी पर प्रसिद्ध प्रसिद्ध जो फिल्मकार थे बिमल राय के द्वारा उसने कहा था कहानी पर क्या किया गया था, फिल्म बनाया गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। यह यह जो कहानी है मेरे द्वारा बहुत ही शॉर्ट करके आप लोग को समझाया गया है, लेकिन ध्यान देना है कि इस कहानी को एक बार और आप लोग अपने स्तर से बुक दे करके पढ़ लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत।